नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Khabar Box और मैं हूं आपके साथ सुमन। आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे ब्रिक्स समिट में दहाड़े पीएम मोदी की, प्रियंका गांधी के चुनावी डेब्यू से बीजेपी में मची खलबली की, भारत से टकराने वाले विनाशकारी तूफान की, दिवाली से पहले कर्मचारियों की हुई बल्ले बल्ले की, महाराष्ट्र चुनाव को लेकर भिड़ी कांग्रेस बीजेपी की, बात करेंगे बबीता फोगाट और साक्षी मलिक के बीच छिड़े जुबानी दंगल की। बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में जम्मू कश्मीर में अब्दुल्ला सरकार बीजेपी के बनाए कानूनों पर पानी फेर रही है। साथ ही रोजगार समाचार में जानेंगे देश में कौन-कौन सी सरकारी भर्तियां निकली हुई हैं और उनसे जुड़ा हुआ क्या है नया अपडेट। इसके अलावा और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मोदी के भाषण से गूंजा ब्रिक्स समिट, बोले कि हम युद्ध के नहीं बातचीत के समर्थक हैं, आतंकवाद पर दोहरा रवैया नहीं होना चलेगा, सबको मिलकर इसका खात्मा करना होगा। प्रियंका गांधी ने वायनाड से भरी चुनावी हुंकार, पहली बार चुनावी मैदान में उतरकर मचाया तहलका, नामांकन करके बोली कि 35 साल पिता मां भाई के लिए कैंपेन किया, पहली बार अपने लिए समर्थन मांग रही हूं। महाराष्ट्र चुनाव के लिए एनसीपी की पहली लिस्ट जारी, 38 कैंडिडेट के नामों पर लगी अंतिम मोहर। बारामती से महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम अजित पवार चुनाव लड़ेंगे। वहीं महायुति ने अब तक एक सौ बयासी उम्मीदवारों के नामों का किया ऐलान, जिसमें भाजपा के 99 और शिवसेना के 45 उम्मीदवार शामिल। साइक्लोन दाना 25 अक्टूबर को उड़ीसा पश्चिम बंगाल के तट पर मचाएगा तबाही, दोनों राज्यों में 338 ट्रेनें रद्द, होटल स्कूल 3 दिन बंद, वहीं 10 लाख लोग शिफ्ट किए जा रहे। अयोध्या में दीपोत्सव पर बनेंगे दो विश्व रिकॉर्ड, पहला रिकॉर्ड 1100 लोग एक साथ आरती करके बनाएंगे, वहीं दूसरा रिकॉर्ड 25 लाख दीप जलाकर अयोध्या गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज करवाएगा। राजस्थान के जैसलमेर में रचा गया इतिहास, दुनिया में पहली बार आर्टिफिशियल तरीके से जन्मा दुर्लभ गोडावण का चूजा, अब घट रही गोडावण की तादाद को फिर से बढ़ा सकेंगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य कर्मचारियों को दिया दिवाली का तोहफा, सीएम योगी ने किया बोनस का ऐलान, 15 लाख कर्मचारियों को मिलेगा फायदा, वहीं सरकार के खजाने पर बनेगा 1025 करोड़ का अतिरिक्त भार। पराली जलाने पर सुप्रीम कोर्ट की हरियाणा पंजाब सरकार को चेतावनी, कहा कि सख्त आदेश देने को मजबूर ना करें, जुर्माना कम लगाया, जानकारी भी गलत थी। पहले दो पहलवानों के बीच छिड़ा जुबानी जंगल, बबीता फोगाट बोली कि साक्षी किताब के चक्कर में ईमान बेच गई, साथ ही कहा कि विनेश विधायक बनी, बजरंग को पद मिला, दीदी तुमको कुछ नहीं मिला। विमान धमकियों के बीच सरकार ने लगाई एक्स मेटा को फटकार, बोले कि खतरनाक अफवाहें रोकने के लिए आपने क्या किया, ये तो जुर्म को बढ़ावा देना हुआ।
बेंगलुरु में बारिश से सात मंजिला इमारत गिरी, आठ लोगों की मौत। डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार बोले कि प्रकृति को हम नहीं रोक सकते। वहीं जेडीएस ने बोला हमला, कहा कि कांग्रेस ने राज्य की दुर्दशा कर डाली। उड़ीसा सरकार ने किया बड़ा ऐलान, महिला कर्मचारियों को हर महीने मिलेगा एक दिन का मेंस्ट्रुअल लीव। इसके अलावा एक साल में बारह दिन के इमरजेंसी कैजुअल लीव को भी मिलेगी सुविधा, जो अभी तक मिल रही पंद्रह दिनों की लीव के अलावा होगी। दिवाली से पहले सोने चांदी के दामों ने मचाया तहलका। India bullion and jeweller association के अनुसार 10 ग्राम 24 कैरेट सोने के भाव चार सौ बावन रुपए बढ़कर अठहत्तर हजार सात सौ तीन रुपए पर पहुंचे। वहीं एक किलो चांदी सात सौ निन्यानवे रुपए की तेजी के साथ निन्यानवे हजार एक सौ इक्यावन रुपए के पार निकली। नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड में 500 पदों पर और छत्तीसगढ़ में एसआई के 341 पदों पर निकली बम्पर वैकेंसी। वहीं असम में टीजीटी और पीजीटी के नौ हजार तीन सौ नवासी पदों पर आवेदन करने का सुनहरा मौका। इसके अलावा और भी सभी भर्तियों की विस्तृत जानकारी पाने के लिए गूगल में अभी विजिट करें सरकारी जॉब डे डॉट कॉम वेबसाइट पर। पराली जलाने वालों के खिलाफ एक्शन में पंजाब सरकार, 920 किसानों पर एफआईआर दर्ज, सख्ती के बाद घटने लगे मामले। इसी दौरान 11 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। जम्मू कश्मीर में दरबार मूवी की बहाली में जुटी अब्दुल्ला सरकार, अगली कैबिनेट बैठक में फैसला संभव। एक सौ बावन साल पुरानी परंपरा को दोबारा शुरू करने की तैयारी। असम सीएम हिमंत बिस्वा सरमा ने दी चेतावनी, बोले कि झारखंड में भाजपा आई तो हुसैनाबाद का नाम बदल जाएगा, बीजेपी उसे रामकृष्ण के नाम से पुकारेगी। भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन टेस्ट मैचों की सीरीज का दूसरा मुकाबला आज पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में फिर तीन स्पिनर्स के साथ उतरेगी टीम। गिल या राहुल में से किसी एक को मिलेगा मौका। महाविकास अघाड़ी के बीच सीटों के बंटवारे पर निन्यानवे फीसदी काम पूरा हो गया है, बोले संजय रावत। लाल निशान के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स एक सौ अड़तीस अंकों की गिरावट के साथ अस्सी हजार इक्यासी पर हुआ बंद। वहीं निफ्टी भी छत्तीस अंक की गिरावट के साथ चौबीस हजार चार सौ पैंतीस के स्तर पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां। अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। लेकिन खबरों में आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, लेटेस्ट न्यूज और ताजा खबरों के वीडियो और ब्रेकिंग न्यूज सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे टेलीग्राम और Whatsapp Channel को अभी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दिया गया है। अब खबरों में सबसे पहले हम बात करते हैं प्रियंका गांधी को चुनावी मैदान में देखकर बीजेपी को आए पसीने की। जी हां, पहली बार चुनाव लड़ने जा रही प्रियंका गांधी की धांसू एंट्री देखकर बीजेपी खेमे में खलबली मच गई है। बीजेपी समेत कई विपक्षी नेताओं को पसीने आ रहे हैं। वहीं प्रियंका गांधी को चुनावी दंगल में देखकर वायनाड के लोग काफी खुश नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में जानते हैं प्रियंका गांधी के धांसू चुनावी डेब्यू को हमारी इस खास रिपोर्ट में। कांग्रेस के लिए 35 साल से पर्दे के पीछे काम करने वाली प्रियंका गांधी वाड्रा ने पहली बार चुनावी दंगल में पैर रख दिया है, जिससे बीजेपी समेत कई पार्टियों में खलबली मच गई है। बीते दिन प्रियंका गांधी वाड्रा लोकसभा उपचुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल करने पहुंची।
प्रियंका की रैली में जबरदस्त जन सैलाब उमड़ा। कांग्रेस का रोड शो देखने के लिए और सपोर्ट देने के लिए भारी भीड़ पहुंची। इस दौरान उनके साथ भाई राहुल गांधी, मां सोनिया गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद रहे। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 में राहुल गांधी ने केरल की वायनाड और यूपी की रायबरेली लोकसभा सीट से जीत हासिल की थी। बाद में उन्होंने गांधी परिवार की पारंपरिक रायबरेली सीट को चुना और वायनाड छोड़ दी, जिस पर अब उपचुनाव होने जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने राहुल गांधी की वायनाड सीट से प्रियंका गांधी का पदार्पण करवाया। बाद में उन्होंने गांधी परिवार की पारंपरिक रायबरेली सीट को चुना और वायनाड छोड़ दी, जिस पर अब चुनाव होने जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने राहुल गांधी की वायनाड सीट से प्रियंका गांधी का पदार्पण करवाया। कांग्रेस ने नामांकन से पहले वायनाड के लोगों से कहा कि जब मैं 17 साल की थी तब मैंने पहली बार पिता के लिए उन्नीस सौ नवासी में कैंपेन किया था। तब से इन 35 साल के दौरान मां भाई के लिए वोट मांगे। अब पहली बार खुद के लिए समर्थन मांग रही हूं। वहीं भाजपा ने उनके खिलाफ नाव्या हरिदास को मैदान में उतारा है। नाव्या ने प्रियंका के नॉमिनेशन को लेकर कहा कि प्रियंका वायनाड में सात दिन रहेगी, लेकिन मैं पूरे पांच साल काम करूंगी। वहीं नामांकन दाखिल करने के बाद प्रियंका गांधी ने बीजेपी पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि जो लोग सत्ता में हैं, उन्होंने सत्ता में बने रहने के लिए नफरत का इस्तेमाल किया है। उन्होंने अलगाव पैदा किया है। यह वह राजनीति नहीं है जिस पर हमारा राष्ट्र बना था। महात्मा गांधी के नेतृत्व में हमारा स्वतंत्रता आंदोलन समानता और हर धर्म के प्रति सम्मान से प्रेरित था। ईसा मसीह हमें विनम्रता के बारे में सिखाते हैं। बुद्ध की शिक्षाएं हमें अहिंसा का मार्ग दिखाती हैं। राष्ट्रवाद की इन्हीं वैल्यूज के लिए आज हम लड़ रहे हैं। हम सत्य, न्याय और समानता के लिए लड़ रहे हैं। इन्हीं मूल्यों ने मेरे भाई को प्रेम और एकता के लिए पूरे देश में चलने के लिए प्रेरित किया। रूस के कजान में बीते दिन ब्रिक्स की क्लोज प्लेनरी यानी कि बंद कमरे में मीटिंग हुई। इससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंकवाद को लेकर सख्त रवैया अपनाया। पीएम मोदी ने अपने संबोधन के दौरान कहा कि आतंकवाद पर दोहरे रवैये की जगह नहीं है। ब्रिक्स देशों के साथ आकर इसे लड़ना होगा। उन्होंने यूएनएससी में रिफॉर्म की भी बात कही। साथ ही पीएम मोदी ने कहा कि भारत ब्रिक्स में नए देशों का स्वागत करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि नए स्वरूप में विश्व की 40% मानवता और लगभग 20% इकोनॉमी का प्रतिनिधित्व करता है। पिछले दो दशक में संगठन ने अनेकों उपलब्धियां हासिल की हैं। मुझे उम्मीद है कि ब्रिक्स वैश्विक चुनौतियों के लिए और अधिक प्रभावी माध्यम बनकर उभरेगा। वहीं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा, दुनिया उथल-पुथल भरे बदलाव से गुजर रही है। हमें शांतिपूर्ण ब्रिक्स बनाने की जरूरत है। गाजा और लेबनान में हमें सीज फायर पर जोर देना होगा। यूक्रेन जंग पर उन्होंने कहा कि हमें जल्द संकट का समाधान निकालना होगा। जिनपिंग ने कहा कि हमें आपस में आर्थिक सहयोग बढ़ाने की जरूरत है, साथ ही ग्लोबल साउथ के देशों का प्रतिनिधित्व बढ़ाना होगा।
चीन ब्रिक्स देशों के साथ ग्रीन इंडस्ट्री, क्लीन एनर्जी और ग्रीन मिनरल के लिए सहयोग बढ़ाना चाहता है। वहीं इस मीटिंग के बाद पीएम मोदी की मुलाकात चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से हुई। एलएसी पर तनाव कम करने घोषणा करने के बाद दोनों नेताओं के बीच पहली द्विपक्षीय वार्ता हुई। वहीं पीएम मोदी ने पुतिन समेत ब्रिक्स देशों को अगले साल वार्षिक शिखर सम्मेलन के लिए भारत आने का न्योता भी दिया। भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष ब्रजभूषण सिंह और पहलवान मुद्दे में नया ट्विस्ट आया है। हरियाणा की रेसलर साक्षी मलिक की ऑटोबायोग्राफी से एक नए विवाद ने जन्म लिया है, जो थमने का नाम नहीं ले रहा है। दरअसल साक्षी मलिक ने आरोप लगाया है कि बीजेपी नेता बबीता फोगाट ने उन्हें भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष ब्रजभूषण के खिलाफ आंदोलन के लिए उकसाया था और इसकी परमिशन दिलाई थी। बबीता फोगाट ब्रजभूषण को हराकर खुद डब्ल्यूएफआई की अध्यक्ष बनना चाहती थी। वहीं बबीता फोगाट ने अब साक्षी मलिक के आरोपों को बेबुनियादी बताया है। बबीता फोगाट ने साक्षी मलिक पर शायराना अंदाज में पलटवार करते हुए निशाना साधा है। बबीता फोगाट ने सोशल मीडिया पर लिखा कि खुद के किरदार से जगमगाओ, उधार की रोशनी कब तक चलेगी? किसी को विधानसभा मिला, किसी को मिला पद, दीदी तुमको कुछ ना मिला, हम समझ सकते हैं तुम्हारा दर्द। किताब बेचने के चक्कर में अपना ईमान बेच गई। बबीता फोगाट का यह बयान साक्षी मलिक, विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया से जुड़ा है। साक्षी ने हाल ही में अपनी ऑटोबायोग्राफी विटनेस लॉन्च की थी, जिसमें बबीता फोगाट पर कई आरोप लगाए गए हैं। वहीं विनेश कांग्रेस में शामिल होकर जुलाना सीट से एमएलए बन चुकी है। बजरंग पूनिया की कांग्रेस ने ऑल इंडिया किताब कांग्रेस का वाइस चेयरमैन बनाया है।